Hello my YouTube family, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। और सुबह मैंने एक वीडियो का एंड किया था और अभी मैंने <laughs> दूसरा वीडियो शुरू कर दिया है, क्योंकि नहाना वगैरह सब कुछ हो चुका है। नहाने के बाद पूजा वूजा हो चुकी है। पूजा के बाद ही मैं ब्लॉग शुरू करती हूँ ज़्यादातर, क्योंकि सुबह सुबह पूजा और सुबह जैसे कि मैंने बताया बारिश बहुत ज़्यादा हुई है और अभी भी मतलब मौसम तो थोड़ा सा खुल गया है, लेकिन ना लाइट है ना पानी है। लेकिन फिर भी जितना <laughs> पानी था मैं नहा कर आ चुकी हूँ। प्रिया भी नहा ली है, मैं भी नहा ली। अभी बाकी बच्चे देखेंगे जितना पानी होगा नहा लेंगे, क्योंकि अभी पानी थोड़ा बहुत है। मैंने कहा कम कम से नहाना, जितना मतलब पानी है उसी से काम चलाना, क्योंकि अभी किचन में बर्तन वगैरह भी बहुत सारे होने वाले हैं। तो मैंने कहा क्योंकि खाना पीना बनाते हैं ना तो बर्तन भी बहुत हो जाते हैं, तो वहाँ भी पानी चाहिए। तो लाइट आई नहीं है अभी तक भी, और ना लाइट है ना पानी है। लाइट नहीं है तो पानी भी नहीं है, तो ऐसा हो रहा है। और पूजा हो चुकी है मेरी, और अभी मैंने ये धुला हुआ स्टॉल डाल लिया था। अच्छा है ना, ये वाला स्टॉल मुझे बहुत अच्छा लगता है। ये प्रिया के पापा लेकर आए थे मेरे लिए, और ये थोड़ा सा हैवी है, लेकिन मैं कभी-कभी डाल देती हूँ इसे। वैसे तो मैं कहीं जैसे जाती थी ना तब ले जाती थी इसे हल्का सा डाल के साइड में, लेकिन अभी मैंने निकाला हुआ है कि अब तो और ज़्यादा हल्के हल्के चल गए ना, तो ये रखे ही रह जाते हैं, तो इस वजह से मैंने निकाल रखा है। तो धुला हुआ यही रखा था, तो अभी मैंने यही डाल लिया है। और अब अपना <laughs> वही पुराना वाला ले लूँगी, क्योंकि कल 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 ही डाला है मैंने, अब कल धोऊंगी, क्योंकि आज मैंने ज़्यादा कपड़े नहीं धोए हैं, वही निकाल कर आई हूँ जो गीले कपड़े थे। तो चलिए आज का जो ब्लॉग है वो शुरू कर।
और अभी बना रही हूँ मैं भाजी। तो भाजी के लिए सारी सब्जियों को मैंने बॉईल कर लिया है, जैसे कि पत्ता गोभी है और गोभी है, जो जो सब्जियाँ थी ना मेरे पास सारी बॉईल कर ली मैंने। जैसे आलू भी लिए हैं, मटर भी है, तो एक मैंने शिमला मिर्च भी डाली थी। इन सब सब्जियों को मैंने बॉईल कर लिया है। और इधर मैंने टमाटर, हरी मिर्च और अदरक थोड़ा सा, तो ये सब पीस के रखा हुआ है। और इधर रख दी है मैंने कढ़ाई, इसको मतलब छौंकने के लिए। तो अब बना लेती हूँ मैं भाजी को। मैंने फ्राई कर दिया है यहाँ पर सारे मसाले वगैरह डाल के, और कलर कितना अच्छा आ रहा है ना, बहुत अच्छा सा कलर आ चुका है। और मैं भाजी को ऐड कर दूँगी इसमें। रेसिपी शेयर नहीं की डिटेल में, क्योंकि पहले भी मैं कई बार शेयर कर चुकी हूँ ये। तो वैसे तो सब बनाते हैं <laughs> अपने घर में, लेकिन ये है ना मैं बनाती हूँ तो फिर मैं शेयर कर देती हूँ, कभी-कभी थोड़ा बहुत दिखा देती हूँ आप लोगों को कि ये चीज़ बनाने जा रही हूँ मैं। और ये रख दी है। और आज मैंने खट मतलब वो डालते हैं ना इमली, तो वो नहीं गलाई थी मैंने, आज थोड़ा सा आमचूर पाउडर ही डाल दूँगी इसमें। और ये बनकर तैयार भी हो चुकी है। ऊपर से डाल देंगे धनिया पत्ती <laughs> जो कि ये इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा हो जाता है भाजी का। तो पाव नहीं बना रही हूँ मैं, क्योंकि पाव पाव नहीं लेकर आए हैं बच्चे, मौसम ख़राब हो रहा है तो इस वजह से गए नहीं हैं, तो पाव नहीं लेकर आए। तो मैंने कहा चलो रोटी से ही बना लेते हैं, पाव अगर खाने होंगे तो बाद में ले आएंगे, लेकिन ये अभी मैं रोटी ही बना ले रही हूँ, क्योंकि जब लेकर नहीं आए तो कोई बात नहीं, मैंने कहा यही चल जाएगा। और खाना पीना सबको अभी खिला देते हैं हम।
तो मैंने खाना पीना बना दिया है, खाना पीना सब खा चुके हैं और मैं भी खा चुकी हूँ और मैं हो चुकी हूँ तैयार। मैंने सिंपल सी हल्की सी साड़ी डाली है और मुझे कहाँ जाना है वो आप लोगों को पता चल जाएगा। चलो मैं बता देती हूँ, ज़्यादा सस्पेंस नहीं रखती हूँ। मैं जा रही हूँ भाभी के घर और वहाँ पर हमारी जो फ्रेंड है वो आई हुई हैं, तो उन्होंने मुझे सुबह भी फ़ोन कर दिया था आ जाओ। फिर मेरा मतलब ऐसे ही था जाऊँगी नहीं जाऊँगी, फिर से फ़ोन आ गया कि तीन बजे तक आ जाना, मैं भी आ रही हूँ वहाँ पे। तो फिर हम लोग वहाँ भाभी के घर मिलेंगे। मैं वैसे मैंने इधर ही बोला था, मैं घर पे ही आ जाओ, बोली नहीं वहीं साथ में बैठ लेंगे सब लोग, मतलब भाभी भी हैं और वो भी। तो वहाँ जा रही हूँ मैं और वहाँ थोड़ी देर बैठ कर आऊँगी कि तीन बजे मतलब करीब पहुँचूँगी तो चार साढ़े चार बजे मैं वहाँ से आ जाऊँगी, एक डेढ़ घंटे के लिए। तो चलिए फिर अब चलते हैं।
और मैं भाभी के घर पहुंच चुकी हूँ और जो मेरी फ्रेंड हैं, भाभी हैं, वैसे मैं भाभी ही बोलती हूँ दोनों को, तो वो भी आ चुकी हैं। और वो ना अपने वहाँ से आई थी जहाँ रहती हैं ना, वो बुलंदशहर रहती हैं, तो वहाँ से आई थी, तो इस वजह से बोली एक साथ बैठ के ना बातें करेंगे। और यहाँ पर मैं भाभी भी बैठी हुई हैं। अभी एक दीदी और थी, वो भी मतलब आई हुई थी, उन्होंने भी बहुत देर तक रुकी वो और फिर वो चली गई। तो थोड़ा बहुत यहाँ हमारी कन्नू ने ये वीडियो बना ली है, हमारी सबकी गपशप चल रही है ना, काफ़ी देर तक चली। और बैठे बैठे ना दो बार तो चाय हो गई यहाँ पर, जब कहते हैं ना थोड़ी देर और बैठ लो और बैठ लो, ऐसे हो जाता है है ना। गई तो थोड़ी देर के लिए थी, लेकिन वहाँ पर जाकर फिर बहुत टाइम लग जाता है जब बातें करने लग जाते हैं ना। और तो हम सबकी वही चलती हैं और सबकी ऐसे ही चलती हैं, जब बहुत दिनों बाद मिलते हैं तो ऐसे ही होता है। पहले ये यहीं रहती थी, आप लोगों ने मेरी वीडियो में पहले भी देखा होगा, और अब जो है बाहर रहती हैं तो बहुत टाइम बाद आई हैं। जब से गई हैं ना तब से अभी आई हैं, तो बोली कि साथ में बैठ के और गपशप मारेंगे <laughs> होता है। तो बहुत अच्छा लगता है जब एक दूसरे बहुत टाइम बाद, और वो अपनी कहते हैं, हम अपनी सुनाते हैं। वैसे तो नहीं हो पाती हैं, लेकिन हम तीनों एक दूसरे की समझते हैं, क्योंकि तीनों ही एक जैसे हैं। तो वही है ना कि अपना जो दुख होता है ना वो सामने वाला भी तभी समझता है जब वो खुद भी उस चीज़ से गुजर रहा होता है ना। तो वही हमारे साथ है। तो अपनी आपस में हम बातें कर लेते हैं तीनों बैठकर, जो भी करते हैं। फिर उधर थोड़ी बहुत देर ना यहाँ पीछे घूमने गए, और काफ़ी भाभी जो है वो पेड़ वेड़ भी लेके आई थी, क्योंकि इनका जो घर था ना वो यहीं पर था, तो इस वजह से वो अपने घर भी घूमने गई पड़ोस में।
और अभी आ गई मैं भाभी के पेड़ पौधों में <laughs> जो कि यहाँ पे आके बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि हरियाली हरियाली। और ये ककरौंदे का पौधा तो आपने देखा ही होगा पहले, और इधर की तरफ ये बहुत अच्छे लगते हैं पेड़ पौधे, नींबू का पेड़ और बहुत सारे पौधे हैं यहाँ पर। और ये एक साइड में बहुत अच्छे अच्छे पेड़ हैं, और ये ककरौंदे के तो कई सारे पेड़ हैं, देखो इतने सारे पौधे हैं यहाँ पर।
अभी मैं आ गई हूँ भाभी के घर से और बहुत अच्छा लगा बैठ के। वो भी निकल गई जो मेरी फ्रेंड आई थी, और वो भाभी भी हैं तो वो भी उधर निकल गई थी अपने यहाँ, और मैं भी इधर निकल आई। और अच्छा लगा, बहुत देर बैठे, खूब गपशप की, बहुत अच्छा लगा। तो चलिए आज ये इस वीडियो को यहीं पर एंड करूँगी, मिलूँगी एक नए वीडियो के साथ। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Bye bye.